नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा dictation Rajasthan high court stenographer भर्ती 2020 news paper Hindi dictation, गति 80 शब्द प्रति मिनट। तो आइए स्टार्ट करते हैं dictation पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। जब जब हमारी उम्मीद टूटने लगी है तब तब एक संकेत जरूर उभरा है कि व्यक्ति स्वातंत्र्य की सुरक्षा कोई गुम हुआ अभियान नहीं है। विराम पैरा। जब भारत पर विदेशियों का शासन था तब भारत में यह विचार बहुत देर से आया कि उन्हें भारत पर शासन का कोई अधिकार नहीं है। उन्होंने एक तरह से भारतीयों का अपहरण कर रखा है। आपको याद होगा कि अमेरिका में आज़ादी के घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर 4 जुलाई 1976 को ही हो गए थे। विराम पैरा। उसके करीब 100 साल बाद भारत में स्वतंत्रता संप्रभु भारतीय राज्य का विचार पनपा था। विराम। 1906 के कोलकाता कांग्रेस में दादा भाई नौरोजी ने स्वराज्य का नारा दिया था। हालांकि उसमें सीमित स्वशासन की बात कही गई थी। विराम। 1916 में बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने होम रूल आंदोलन शुरू किया और ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर स्वतंत्र उपनिवेश की मांग उठाई थी। लाहौर अधिवेशन में 1929 में कांग्रेस कार्य समिति ने पहली बार पूर्ण स्वराज्य यानी संपूर्ण आज़ादी की घोषणा की थी। विराम पैरा। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए भारत ने बहुत सारे विचार फ्रांस और संयुक्त राज्य से लिए थे। खासकर फ्रांसीसी क्रांति के समय स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की मांग के साथ उठी लड़ाई की आवाज़ और संयुक्त राज्य के स्वतंत्रता के घोषणा पत्र से, जिसमें कहा गया था कि सभी मनुष्य समान पैदा हुए हैं और उनके विधाता ने उन्हें कुछ खास अस्थानांतरणीय अधिकारों से संपन्न बनाया है, जिसमें उनके जीवन जीने, स्वतंत्रता और अपनी खुशहाली के लिए उद्यम का अधिकार शामिल है विराम। उसमें मुख्य शब्द था स्वतंत्रता विराम। पैरा स्वतंत्र भारत के इतिहास में इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि असहमति की आवाज़ों या विरोध प्रदर्शनों या अवज्ञा को दबाने के लिए राज्य की शक्तियों का इतने संगठित तरीके और बेरहमी से इस्तेमाल किया गया हो विराम। आपातकाल 1975-77 के समय राजनीतिक विपक्ष निशाने पर था विराम। इस वक्त असहमति की हर आवाज़ निशाने पर है, चाहे वह राजनीतिक हो, सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, चाहे वह कलाकारों की हो या फिर एकेडमिक लोगों की विराम। सिंघु और टिकरी बॉर्डर पर किसान कृषि कानून के विरोध में आंदोलन कर रहे हैं, न कि एक राजनीतिक पार्टी के रूप में भाजपा का विराम। उन्हें जांच एजेंसियां अपना निशाना बना रही हैं। इस वक्त दलितों पर बढ़ रहे अपराधों, भेदभाव, महंगाई, सूचनाओं से इनकार, प्रदूषण फैलाने वाले भ्रष्टाचारियों, पुलिस अत्याचारों, एकाधिकार, क्रोनी पूंजीवाद, मजदूरों को नकारने, अधिकारों के हनन और ध्वंसकारी आर्थिक नीतियों आदि के खिलाफ आवाज़ें उठ रही हैं विराम। असहमति की हर आवाज़ या आंदोलन को भाजपा सरकार के विपक्ष के रूप में देखा जा रहा है और उन सबको दबाने के प्रयास हो रहे हैं विराम। पैरा दिशा रवि किसानों के आंदोलन का समर्थन कर रही थीं। किसी भी रूप में वह किसी राजनीतिक दल की कार्यकर्ता नहीं है। उसके बावजूद उसे राजद्रोही के रूप में पेश किया गया विराम। उसके पहले एक पत्रकार सिद्दीक कप्पन को, जो हाथरस में बलात्कार के बाद मार डाली गई पीड़िता के बारे में खबर करने आया था, उसे स्थापित सरकार को उखाड़ फेंकने की साजिश रचने वाले के रूप में प्रचारित किया गया। विराम नागरिकता संशोधन कानून का विरोध करने वाले छात्रों और महिलाओं की छवि भारत की अखंडता और संप्रभुता को खंडित करने का प्रयास करने वाले टुकड़े टुकड़े गैंग के रूप में बना दी गई थी। विराम नवदीप कौर मजदूरों के अधिकारों के लिए संघर्ष कर रही थी, मगर उस पर दंगा फैलाने और हत्या के प्रयासों का आरोप लगाते हुए उसे जेल भेज दिया गया। विराम एक चुटकुले को दिलचस्प अभिव्यक्ति मानने के बजाय उससे धार्मिक भावनाओं को आहत होने वाला माना गया और कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को धार्मिक तरह से हमला होता साफ नज़र आ रहा है। विराम पैरा अदालतें, खासकर निचली अदालतें, निश्चेष्ट प्रेक्षक बनी रोजमर्रा की तरह गिरफ्तारियों को उचित ठहरा देती या फिर बिना कुछ सोचे विचारे लोगों को पुलिस हिरासत या न्यायिक हिरासत में भेज दिया करती थीं। उनमें देश के स्थापित कानूनों का पालन नहीं किया जाता था। विराम राजस्थान राज्य बनाम बालचंद मामले में न्यायमूर्ति कृष्ण अय्यर ने कहा कि मूल नियम जमानत का होना चाहिए, न कि जेल भेजने का। विराम मनुभाई रतिलाल पटेल मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने रेखांकित किया कि मजिस्ट्रेट का कर्तव्य है कि जब भी उसके सामने पुलिस हिरासत या फिर न्यायिक हिरासत की मांग करते हुए वारंट जारी करने के पक्ष में तर्क दिए जाएं तो वह उसमें अपने दिमाग का इस्तेमाल करे। किसी भी तरह की हिरासत की कोई ज़रूरत नहीं है।
मगर इन विधायी निर्देशों के बावजूद अदालतें बेख़याली में लोगों को जेल भेजती रहती हैं विराम पैरा हवालात भेजने और बंदियों पर लंबे समय तक सुनवाई चलते रहना स्वतंत्रता के विरुद्ध क्रूर हिंसा का एक आख्यान है विराम हर एक या दो महीने पर बंदियों को अदालत में अगली तारीख मिलती रहती है। कभी जांच अधिकारी उपस्थित नहीं होता या वादी अनुपस्थित रहता है। कभी वादी का गवाह नहीं आता या मेडिकल रिपोर्ट तैयार नहीं हुई होती। कभी जज के पास समय नहीं होता या जज छुट्टी पर होता है। अक्सर इनमें से कोई न कोई बात होती रहती है विराम बंदी अगली तारीख लेकर फिर जेल लौट आता है और उसकी उम्मीद धुंधली होती जाती है विराम ऊपरी अदालतों में भी स्थिति कुछ बेहतर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालयों में हजारों की संख्या में जमानत की अर्जियां लटकी पड़ी हैं। ऐसा शब्द सॉरी शायद ही कभी होता है कि एक सुनवाई में उनमें से किसी का निपटारा हो जाता है विराम मैंने देखा कि उसकी सबसे बड़ी वजह यह होती है कि जांच agency, police, CBI, ED, NIA आदि जमानत अर्जियों का जिदपूर्वक विरोध करती हैं विराम पैरा अर्नब गोस्वामी इसका एक बड़ा सबक है विराम सर्वोच्च न्यायालय न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने हमें याद दिलाया कि अगर एक दिन के लिए भी आज़ादी का अपहरण कर लिया जाए तो वह एक दिन बहुत सारे दिनों के बराबर होता है। मुझे इस बात की खुशी है कि हमारे बहुत सारे जज जांच एजेंसियों के जिद्दी विरोध।
को बहुत लंबे समय तक बर्दाश्त नहीं करते और वे स्वतंत्रता के पक्ष में सोच विचार करते हैं। बयासी वर्षीय कवि वरवरा राव के मामले में बॉम्बे High Court ने उन्हें मेडिकल आधार पर जमानत दे दी विराम। दिशा रवि मामले में जज राणा ने लोकतंत्र के मूल तत्व को रेखांकित किया। सरकार की नीतियों के प्रति निष्पक्ष रूप से विचारों की भिन्नता, असहमति, मत पार्थक्य, प्रतिरोध या नापसंदगी जाहिर करना विधि सम्मत उपकरण हैं विराम। पैरा अदालतों ने आज़ादी को सुरक्षित बनाए रखा है, पर मुझे लगता है कि दूसरा <clears throat> स्वतंत्रता संग्राम शुरू हो चुका है और जो लोग जेलों में निराश नज़र आ रहे हैं वे एक दिन आज़ादी की हवा में सांस ले सकेंगे विराम। आशा करते हैं आप सभी को dictation पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।